जल्दे से शुरू करते हैं जारी सी बात है एंडे का मास्कम बना रहे हैं तो सबसकरल इंडा तो चाहिए ही होगा लेकिन हमें पूरा इंडा नहीं चाहिए एंडे के सपैती चाहिए हमें दो चम्मट अंडे के सफैदिया और रजर्टिया अलगे लग कर लें 12,000,000 को सफैदिया के दो चमज चाहिए अंडा कोई सा भी आप इस्तमाल कर सकते हैं कि कुछ मुझे पता है कमें कुछ लोग यह भी पूचियांगे कि अंडा देसी चल सकता है तो अंडा देसी भी चल जाएगा अंडा इसे दो चमज में अंडे के लिए अब इसमें बागी चीज़ आट केने वाले तवज्जो से देखेगा सब से पहले मेरपस मैदा है आप मुझतानी मटी पी इस्तमाल कर सकते हैं आपने तकरीबँ एक चमज मैदे का डालना है या आप जितना ज्यादा बलाना चाहा रही है उसे आप से एक पेड चमज मैदे का शामिल कर ले उसके बाद जो आम इसमें तीसरी चीज़ शामिल करने वाले हैं वो है शयद जिन लोगों को शयद सोट नहीं करता वो इसको न चोथे नमबर पर इसमें आड़ करूँगी बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा जो खाना पकाने में इस्तमाल होता है, आदा टीस्पून जब आदे लिंवू का रस इसमें आदा ज़िए अदे लिमुन के लिए लिए फिर नीज इसमें आदा डी स्पून चाय बालत स्टाइब करें । तमाम चीज़ें जब आप इसमें शब्स आप देखेंगे कि ये बीच के तरह फंदना शुरू हो जाएगे इस तरह से bleach cream खूल के फॉल इस पूल ऐ जाती है इसे तरह से एक बीच पी बीच भी हमारी ममड बीच बनेगी तरह आपको बिताते हैं कि आपने इसको फॉरी अप्लाइब नहीं करना है जासे आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि यह एक जान हो जाए यह बिल्कुल फार्म की शकल में आ गया है अब आपने इसको तकरिबन एक तेर मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि अपनी असके आलत मेरे क्योंकि अप्लाइ करना कपी मुश्किल होगा तो कहीं लगेगा कहीं नहीं लगेगा और रैसे भी इसकी तरह से अप्लाइ करें तो आप इसके तो से तीम कोड अप्लाइ करें लगेगा तो यह आपको अगर चाहिए के बताते हैं कि आप अपनी अप्लाइ करना असान रहेगा तो इससे स्टेज पेसमें फ़ड़ा मैदा ओर या मुलतानी मती यानि कि अजर एक चीज आपने पहले मैदा मिलाय तो मैदा ही मि तो इसमें कुछ चीज मिलाकि तो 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 थोड़ा ठीक कर लेते हैं तो एक लेयर ताप लेय को आप यह 25 अगर आप इस तरह से अपलाइ करेंगे तो आप इसको एक लेयर को 10 अपा लगा रहने देंगे ड्राइ हो जाएगा तो उसके बाद आप इसके उपर तूसरा इसरी अब मैं आपको करके लिखादियू इसको आपको अगर 1,5 टी स्फून बेकिंग सोड़ा इसमें डाला है तो आप इचेरे पर अप्लाई कर सकते हैं अगर गंपर करें जिसम किसी है पर बेकर सकता है तो उसको ट्राय हो जाने दे जब तक मैं मैं इसको अप्लाइ करते हूं मेरे नए दोस्त तो पहली तफ़ा वीडियो को देख रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो की नीचे सुरख बटन अगर आ रहा है जिसके उपर सब्सक्राइब लिख होगा उसके साथ एक पहले का बटन बनेगा उस गंटी करना नहीं बूलना आपके इससे आपको जैसे में नहीं वीडियो अपलोड करूँगी उसका पोरी इसको ड्राय होने के लिए मैंने छोड़ दिया और तक्रीबर इसको पंदरा मिनट जैसे लिए लगे थे उसके उपर मैंने एक लेयर खुझ से और अपलाई कर ली थी तो यह दू लेयर है मेरे हाथ के उपर जाए और आप देख रहे हैं कि दूसरी लेयर जल्दी ड्राय हो अपलोड जैने का मास के बहुत सारे लोगों ने पुछा मैंने वीडियो अपलोड वे हैं बड़के अपलोड की है अगर आपके चेरे पर अपन पोस्ट प्रप्लम ऐ उसको प्लाई करें करें के लिए मसाम बंद ने के लिए सकिन बूद चाइड करें कर लिए आपकी स्किन इससे आपको बताने के लिए इसके उपर थर्ट लेयर अप्लाई करके दिखाए है, मतलब कि दो लेयर काफी होगी आपकी स्किन पर डिपैंड करते है, अगर आपने ठीक बनाया तो एक ही लेयर काफी है अब फाइनली मैंने इसको वाच कर दिया एक दफावाश कर लेने के बाद रिजल्ट आपके सामने है, यह मेरा सेकेंड एंड देख लीजिए, इन दोनों में काफी ज़्यादा परकिया अगर आप गौर से देखें तो लेफ्ट एंड मेरा काफी फ्रेश नजर आ रहा है और काफी फेयर है, प्राइट के निस्पर किसे भी वाइटनिंग लोशन से जो आपने हाथ पर मसाज कर सकते हैं, अगर आप साज लास्ट पर ब्लीच करें तो आप यह लाज़मी है कोई हॉममेट ब्लीच यह कुछ भी आप अप्लाई करें तो उसके बाद लाज़मी इसका मसाज करें इससे इचिं नहीं होती, खार कि बहुत सारे दोस्त नहीं होते हैं, तो उनको पुरानी वीडियो का नहीं पता चलता है, इसके थोड़ा बहुत रफरेंस करें लास्ट में होते हैं, अब एक तेर मिनिट इसका मसाज करें अगर पस इसको छोड़ेंगे, इसको आपने अगर तस दिन या पंदरा दिन पर देख सते हैं दोनों हाथों में, तो आप इवन के सिर्फ तिपद क्रीम भी रात को लगाते रहें या पैनल लग भी लिए बट लगाते रहें ताकि आपकी स्कीन के ऊपर जो रिजल्ट है वो बर करार रहें और दूप चाहों से मटी डस्ट और किचन में हम काम करते हैं पर्टिय स्कीन पे ग्लू लाने के लिए उसको वाइड और करने के लिए कि अगर उसकी कियर करते हैं अगर एक दफार रिजाइट मिल गया और छोड़ दिया तो आपकी एद्दाएं कि एक दफार कप्पे पहन लेने के बाद उसको एक साल गाशी नहीं करेंगे तो उसको समझ के आगे होगा तो इसे आज का लेसन मत समझेगा क्योंकि यह लेसन नहीं था लेसन की तरफ हम आप जाएंगे आज के लेसन में आपको यह जहना चाहेंगे कि अपनी जुबान को सलाम करने का आदी बना लो इससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं और यह हम लोग मतलब आप यह उन गटाएं कि उसने मुझे बुलाया नहीं करें मैं उसने मुझे बैठे वी देख लिया उसने मुझे सलाम नहीं किया तो मैंने क्यों करता है तो इसका हल यह है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब रड़ लिजिए और इस बैल के आईकन को क्लिक कर दीचिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पहुंच देए